सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज एक जिज्ञासा आई है कि जीवात्मा चेतन होते हुए भी जड़ प्रकृति से क्यों और कैसे बंध गया? यह तर्क हजम नहीं हो रहा है। तो ऐसा है भक्तों कि सामान्य बुद्धि से तो ऐसा ही प्रतीत होता है कि जीवात्मा को जो पदार्थ है उससे नहीं बंधना चाहिए। अगर बंध जाता है तो वहाँ पर एक बंधन का तो दायरा आ ही जाएगा। फिर जीवात्मा को स्वतंत्र कैसे कहा जाएगा? और कैसे कहा जाएगा कि वह नहीं बंधता है? अगर बंधता है तो इसका मतलब बंधन हुआ, और जब बंधन हुआ तो इसका मतलब पदार्थ में आ गया, क्योंकि बॉन्ड तो पदार्थ ही बनाएगा। जब भी किसी के साथ संबंध बनते हैं तो वहाँ पर कुछ क्रिया प्रतिक्रिया होती है, तभी संबंध बनते हैं। अगर विज्ञान की भाषा में देखें तो। तो यदि कहीं किसी के साथ कुछ संबंध बने हैं तो वहाँ बंधन तो माना जाएगा ही। और जब बंधन है वह तो यह कैसे कहा जाएगा कि वह चेतन सत्ता है, क्योंकि चेतन सत्ता का यह गुण नहीं माना जाता है कि वह बंधन में बंधे। फिर कैसे बंधा? यह काफ़ी जटिल प्रश्न है। चेतन सत्ता स्वतंत्र है और उसकी स्वतंत्रता इसी से है कि वह बंधन में भी बन सकती है। तो उसकी स्वतंत्रता यह है। लेकिन वह बंधन में बंधते हुए भी बंधन में नहीं है। यानी वह डायरेक्ट ऐसा संबंध नहीं बनाता है। जैसे जड़ प्रकृति बनाती है संबंध, किसी पदार्थ के साथ पदार्थ का रिएक्शन हो करके एक संबंध बनाती है, उस तरह से उसका संबंध नहीं है। उसका इन्फ्लुएंस फ़ील्ड के माध्यम से है। यानी चेतन सत्ता है, उसके मध्य में माया शक्ति है, जो कि फ़ील्ड है, और उसके बाद फिर जो है पदार्थ है। इस तरह से ये तीसरे स्टेज पर जाकर के बंधन बनता है। और यह जो माया की प्रकृति है, यह जो है, यह मध्य में है, यह पदार्थ से भी बंधन बनाता है और इसका प्रभाव जो है चेतन सत्ता में भी आता है।
इसलिए ये तीन भिन्न भिन्न सत्ताएँ हैं। तो ये तीन भिन्न भिन्न सत्ताएँ हैं है तो एक समग्र सत्ता के तहत, लेकिन इनके नेचर हैं इस तरह से भिन्न भिन्न। हालाँकि जो चेतन सत्ता है, उसका जो स्थूल स्वरूप है वही माया है, और माया का जो स्थूल स्वरूप है वही पदार्थ। यह भिन्न भिन्न प्रतीत होता हुआ भी भिन्न भिन्न नहीं है। तो जो जड़ पदार्थ जिसको कहा जाता है, वह भी एक अर्थ में चेतन सत्ता है। वहाँ उसमें जो चेतना है वह काफ़ी सूक्ष्म स्तर पर है, वह व्यक्त नहीं है। यानी पदार्थ भी चेतन है। यही कारण है कि जो मशीनें हैं, वे भी कैलकुलेशन कर लेती हैं। कैलकुलेटर जो है, उसमें आप गणित का सवाल हल कर लेते हैं। कंप्यूटर है, उसमें हल कर लेते हैं, उसमें कोई विचार का संप्रेषण कर देते हैं। आपकी आवाज़ इधर से उधर चली जाएगी, आपकी छवि इधर से उधर चली जाती है, आपके स्पर्श इधर से उधर जा सकते हैं। यही कारण है कि रोबोटिक्स का विकास हो पाया है। तो जड़ को सर्वथा जड़ समझना यह एक भूल है, उसमें भी चेतना है। चेतना सुन तो इस अस्तित्व में कुछ है ही नहीं, बस चेतना का स्तर कितना व्यक्त है कितना व्यक्त नहीं है, बात यही है। तो जहाँ व्यक्त है उसको शुद्ध चेतन समझ लीजिए, जहाँ व्यक्त ही व्यक्त है, और जहाँ व्यक्त पूरा नहीं है बल्कि वहाँ पर वह जड़ रूप में क्यों है, क्योंकि वहाँ पर वो स्थूल हो चुका है, ज़्यादा घनीभूत होने के कारण वहाँ स्थूलता आ गई है, इसलिए उस स्थूल स्थान को हम, उस स्थूल अवस्था को हम लोग जड़ कह देते हैं, और कोई बात नहीं है। और इसके कारण ही यह भोगने वाला हो जाता है, चेतन सत्ता भोगने वाली सत्ता हो जाती है। जब वह संबंध बनाती है तो कहते हैं सुख और दुख भोग रहा है। तो जीवात्मा सुख और दुख भोगता है जड़ तत्व से संबंध बनाने के कारण, तो यह भोगता, वास्तव में वह नहीं भोगता है, लेकिन यह भोगता भी है, तो वह भोगने के लिए भी स्वतंत्र है। और यह ऐसा इसलिए हुआ, बंधन में ऐसा इसलिए आया क्योंकि पूर्णता तब तक नहीं हो सकती जब तक कि, अब कोई कहे कि इसमें जड़ बढ़ने से क्या फ़ायदा, तो फ़ायदा यह है कि पूर्णता के लिए जड़ता होना भी ज़रूरी है। यदि कोई जड़ नहीं है तो फिर पूर्ण कैसे हुआ? परमात्मा को, जीवात्मा को, दोनों को ही जड़ भी होना पड़ेगा, तभी पूर्ण माना जाएगा।
और हम लोग का शास्त्र बतलाता है कि यहाँ परमात्मा जो है पूर्ण है। ओम पूर्णम मिदः पूर्णम मिदम पूर्णात पूर्णम मुच्यते, ये कहा गया है उपनिषद में। तो कि वह पूर्ण है और उस पूर्ण से यह सब कुछ परिपूर्ण है। तो उसकी पूर्णता तभी होगी जब वह जड़ भी हो सकता है, चेतन भी हो सकता है, इन दोनों के मध्य का भी यानी माया भी हो सकता है और इनसे परे भी हो सकता है, यानी जड़ चेतन और माया से भी परे हो सकता है, तभी वह पूर्ण होगा। तो उसकी पूर्णता में कोई हस्तक्षेप नहीं है, इसलिए वह जड़ तत्व के साथ भी संबंध बना सकता है, तभी वो उसकी स्वतंत्रता भी मानी जाएगी और पूर्णता भी मानी जाएगी। तो यहाँ पर यह यह तर्क गलत नहीं है। हालाँकि प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि यह विरोधाभासी है, लेकिन विरोधाभासी नहीं है। अगर आप उस पूर्णता की ओर से देखें तो आपको समझ में यह बात आ जाएगी। और वह आज़ाद है दुख भोगने के लिए भी, सुख भोगने के लिए। यदि वह दुख नहीं भोगेगा तो फिर एक अनुभव से वंचित रह जाएगा। यदि सुख नहीं भोगेगा, दर्द नहीं भोगेगा तो एक अनुभव से वंचित हो जाएगा। फिर वह मुक्ति की ओर कैसे जा सकता है? मुक्त का मतलब ही हो गया वह संपूर्णता में जी लिया, उसने हर कुछ भोग लिया, अब कुछ बाकी नहीं रहा। यदि बाकी रहा तो वह पूर्ण नहीं हुआ। तो इसलिए हर प्रकार का वह भोग भोग लिया, इसलिए वो बंधन में भी हो गया और मुक्त भी हो गया, और पहले से भी मुक्त था। तो इसलिए वह मुक्त रहते हुए बंधन में बंधा, फिर पुनः मुक्त हो गया। यह उसकी स्वतंत्रता और पूर्णता है। तो इसलिए जो जड़ प्रकृति है, इसे हम जड़ कहते हैं, वह चेतन है और उसके साथ ही वह संबंध बना हुआ है। वो संबंध तो है ही, बल्कि वह उसी की अभिव्यक्ति ही है, संबंध तो दूर की बात रही, वह वही है ही, उसी का वह एक्सटेंशन है। यानी यह अस्तित्व अखंड अस्तित्व है। वह तो हम, हमारे ऐसी अनुभूति है अपने, जिसके कारण जो है हमें उसमें जड़ता दिखाई पड़ती है पदार्थ में, अन्यथा पदार्थ भी चैतन्य है। यदि आप परम चैतन्य हो जाते हैं तो पदार्थ में भी आपको चेतना नजर आ जाएगी, समझ में आ जाएगा उसकी चेतना। लेकिन जड़ बुद्धि वालों के लिए वह पदार्थ भी जड़ मालूम पड़ता है। यानी जब एक साधक के लिहाज से देखें तो एक पदार्थ जो है जड़ है, लेकिन सिद्ध के निगाह से देखें तो पदार्थ चैतन्य है।
और इसलिए सिद्ध जो है उसकी भी पूजा कर लेता है। तो मूर्ति पूजा यहीं पर सही हो जाती है, क्योंकि वह वास्तव में परम चैतन्य है। लेकिन जो जड़ बुद्धि के लोग हैं, जो स्थूल बुद्धि के लोग हैं, जो अभी परम ज्ञान की अवस्था को नहीं पहुँचे हैं, उनको पदार्थ में सर्वथा जड़ता ही नज़र आती है। परम चैतन्य के लिए समग्र अस्तित्व चैतन्य है, क्योंकि यह पूरा अस्तित्व परमात्मा से परिपूर्ण है। ओम ईशावास्यमिदम सर्वम यत्किंच जगत्याम जगत। यह पूरा अस्तित्व जो है, परमात्मा ही परमात्मा है। परमात्मा के सिवा कुछ भी नहीं है। तो इसमें शुद्ध रूप से यह कहना कि यह एकदम जड़ है और सर्वथा भिन्न है तो ऐसा संभव ही नहीं है। तो यह इस संपूर्णता में होने के कारण और चेतनता में होने के कारण, पूरा परमात्मा होने के कारण ही यह परम चैतन्य माना जाता है। और एक अर्थ में जड़ता भी है। तो वह जड़ता किस अर्थ में है, मैंने आपको समझा दिया। और गीता में भी कहा गया है कि यह समग्र अस्तित्व जो है वासुदेव ही है। तो मुझे उम्मीद है कि आप मंतव्य समझ गए होंगे, आपको प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। ओम।